कि नमस्कार मैं हूँ अनुराग आप देखना शुरू कर चुके गहें एंटी नेशनल 23 मार्च यानि सहीदी दिवस राजगुरू सुखदेव सहीद भगत सिंग आज के दिन तीनों का बलीदान दिवस हम एक तवहार के रूप में मनाते गएं क्योंकि कुछी वक्त पहले 24 को जब फांची की सजा मुकर्रर हुई उस दोर में अचानक से बढ़ते स सहलाब को इंदुस्तान की वो क्रांती को देखते हुए अंग्रेजों में जब जलजला देखा तो उनको कुछ समय पहले की 24 मार्च से 23 मार्च की रात को फाशी पर चढ़गा दिया गया उसके बाद भी जो अंग्रेजों की आग थी वो नहीं भूजी जैसी उनको सूली प लुक देव के सवों पर टेल डाल कर उनके जलाने का प्रियास किया इसी तरखा से हम बात करें हासी की यह जो लाल सडक है यहां पर पहली जो अजादी की करांती 1857 में जब चिंगारी जली तो यह वो लाल सडक है जहां पर सहीदों को जितने भी सवतनतरता सैनानी थे उनको यहां पे लाके गिर्डी फेर कर उनको यहां लिटा कर गिर्डी फेर कर मार दिया गया इतनी कुरूरता इतनी बरबरता को दरसाता हुआ यह आप देख रहेंगे हैं यहां पे सहीज समारक है और सहीज इसके पीछे जो आप देख रहेंगे हैं वो रेड वोल गया रेड मेमोर वॉल बनाने की यहां पर रस्ट यह सम्मान जो संग गया उन्होंने मांग जरूर उठाई है आपको यह दिखा देते हैं वॉल जहां पर जितने भी यहां पर सहिद हुए गया हासी के यह पीछे की जो दिवार गया है यहां पर प्लेट लगके बिल्कुल डिजिटल टाइप म मांग है कि यहां पर रखिये जो भी कोई लाल से रख पर आता गया शहर का कोई बच्चा गया बुजूर गया वह अपने इतिहास को पढ़े बाहर से भी जितने लोग आए वह इतिहास के बारे में जाने एक काफी अच्छी सोच है इसी प्रामले में आज यहां पर विभिन जो संगवातन ञें उनके लोग आए गैं इससे पहले ऊस्टरी मूर्तिय पारक है वहाँ पर कारीये करमका आयूजन कभ्या जिसमें विभिन संगवागा ही ने में से जान लेते हैं सर यहां पे आज लोगा आप आईंगे आज का दिन बड़ा पवित्तर दीन है पावन दिन गया है क्या मांगे आपने अभी रखिये नुराग जी सहीतों के आपने इतिहास दोराया बहुत अच्छा लगा और उसी इतिहास को आगे बढ़ाते हुए हम मांग कर रहे हैं जैसे कि लाल सड़क के बारे में आप इतिहास ने जागरित किया इतिहास आपने कि य लिए नगर परिशत में ग्यापन दिया हुआ है दो जारा ठारा से और यह पिछे की जो वाल अभी आप दिखा रहे थे यह रैड रोड मेमोरियल वाल बने लाल सड़क की यादगार दिवार जो लाल सड़क पर जो आप बता रहे थे कि गेड़ी फिरादी गई करांतिकारी सहीदों पर उनके नाम जो हैं प्लेटों पर यहां लगे इस रैड रोड मेमोरियल वाल पर बने और यादगार दिवार बने इसका मेमरंडम भी यह दो जार अठारा में दिया गया था और एक यहां रास्टी दोज लगे बटसी गेट सहीदी समारक यालाल के अपना प्रति सबस्दों जैसे के सुनने में आयि था उस दोर में क्या कारण मानते हैं कहां रोडा ठग्या क्या क्या मानर के चल रहे आप लिए राजनीती मंचा तो साथ बिल्कूल मुझ ए ठीक है कोई आसी बात नहीं है कोई रोडे वारी बात नहीं कि शहर में विकास कारीये भी हो रह तो बड़े खुश हुए थे हुए और उन्हें तुरंत मार्क भी कर दिया था कि इसका यह काम होने वाला है करने वाला और मैं इसको करूंगा और 31 मार्च को अब हाउस मीटिंग होनी है इसलिए हम दुबारा से रिमाइंड देना चाहिए आपके विभीन संगठन है आज 23 मार जिस तरह से कार्य करम होते हैं क्या संदेश देना चाहेंगे कई ऐसा नहीं सोचना चाहिए एक ही मंच पर यह आज का दिन तो सभी संगठनों को एक ही मंच पर आना चाहिए बहुत अच्छा कहा आपने कि ये पवितर दिन है क्योंकि इन सहीदों की सहादत से ही आज हमारे मंदिर गुर्दवारे मस्जिद सहर जिले स्टेट देश सब बचा हुआ है खुली हावाओं में सास ले रहे हैं और इस दिन को हम सभी संग्ठनों ने सभी सहर के जो संग्ठन है जिस भी सहर में हो एक ही मंच पर बनाना चाहिए दो मंच नहीं बनाने चाहिए इन सहीदों ने किसी एक विशेष का ہम के लिए काम किया था तो हासी सहर के भी भी संक्टों नोए संकल्प लिया है कि आगे से जो तो आप सुन रहे थे महंत सागर नाज जी के विचारों को क्रांतिकारी जो यूनियन के उनके प्राधान के क्रिशन एहलावादी जी इनसे भी जान लेते हैं सर आप लोग यहां पर आये क्या कहना चाहेंगे? तो पूछे कि वह यह इस सड़क का रंग लाल क्यूं है तो हमें उस शहीदों की यार आती रहे जिन्होंने हमें अपनी कुर्बानियां दे के अपनी जान दे के हमारे लिए अजादी दे गए हमें उनको कभी नहीं भूलना चाहिए और बाकी जो मैं जी ने एक बात त्रीव म करका दिन ही नहीं मैं तो यह कहूंगा जितने भी शहीदों शुषिती दिवस मनाये जाते हैं सारे सारे संक्टन कठे होगे एक ही जगह पर मनाए इसके लिए हम उनकी बात पर सहमत है और सभी भी जितनी में शेयर में संस्था हैं तो हम यह नहीं कहते कि कहीं मनाओ मतलब ज कि वाघ करण की बाते आने लगी गए लोग हैं यह मेरी कौम का यह मेरी कौम का जब तक हम यहां पे शरूर यह जरूर कहना चाहेंगे लोगों पूरे समाज के लिए पूरे देस के लिए अपने प्राहनल नुशावर किए गहें उन्हों अनुराग जी पहले तो मैं समाज के चोथे स्थम अनुराग जी का और केशव जी का हारती का बिनंदन करता हूँ हर समय हमारे एक बुलावे पर हाजिर हो जाते हैं आज जो 23 मर्च का दिन है ये क्यों याद किया जाता है क्योंकि जो हमारे तीन शहीद हुए देश के लिए उन्हें अपनी शहादत दी ये जो स्वासों की अमानत है वो उन शहीदों की बदोलत है हम ये कहेंगे जो अजाज श्वासों की अमानत है वो शहीदों की बदोलत है हम अपने मन के अंदर ये निश्चे कर लें अपने मित्रों को भी ये बताएं कि जो हम आजादी की आज स्वास ले रहे हैं हम इन शहीदों की बदोलत ले रहे हैं उसके बाद हमारे महंत सागर जाहतनी ने कुछ समय से इनके मन के अंदर एक प्रशन था एक भावना थी कि हमारे शहर को एत्यासिक धर्ती को बड़े दिवे रूप दिया जाए इसकी जो एक वॉल है उसको रेड वॉल का नाम दिया जाए एक जो लाल सडक है उसको भी एक रे पर कुछ लोग शहीद हो गए थे एक तिरंगे का मान और बढ़ना चाहिए और पता लगना चाहिए दूर से कि हासी नगरी पहुंच गए हैं हासी में पहुंच गए हैं इतनी लहराए हासी के तिरंगे को इतना मान समान मिल जाए कि लोगों को पता चले कि हासी में तिरंग लराया जा रहा है यहांसी के लोग इतने दिवे हैं इतने शहीदों का मान समान करने वाले हैं धन्यवाद भारत जैहिंद एक बार आपको दिखा देती हैं फिर से यह सही समारक है जो सहीद यहां पे हुए गए क्रांती जब अठारोसों स्तावन की पहली क्रांती जब ज्राओं का रहनात जहां पहले सहीद हुए इसके साथ यहां पे यति पूर्णा इनंद जी खैसे इसके साथ ये लाला हुकम चंद जैन जी कहां तो कितने की नाम कहांई में ऐसे जो जितने गिंदे जाए उतने कम हैं लाल चड़क का द्रिश्य जो कह है वह आपको दिखा देते गए और आपको इतिहास से अवगत हम पहले भी करा चुके गए कि सिर्गा से यह जो लाल सड़क है यहां पे अंग्रेजों की बरबरता जो थी वो दर्शाई गई दो और यह लाल सड़क देख सकते कहें यहां से लेकर जहां तक नजर जा रही गए यह वो लाल सड़क ह जहां पे सहीद हुए हैं जहां पे अंग्रेजों ने उन क्रांती कारियों को सहीद क्या ग्रिडी फेर कर हम भी नगर प्रिशत्य मांग जरूर करेंगे इस एतिखासिक धरोवर को एक बार फिर से सजोने के लिए इसको लाल किया जाए लाल कंक्रीट से बनाया जाए साथ मे कि महिंसागरनाच जी ने मांग उठाई है इन संगतों ने मांग उठाई है ये जू रैड मेमोर्यल जो जो बनानी की बात कर रहे हैं ये जरूर बनाए क्योंकि जो भी बाहर से आये जो भी को याता कह साथजिक का इतिखास जरूर पढ़े और उसको लोगों को समझाए उसको किसी से पूछने की जुरुत ना पड़े कि यह घास ही कहा है यहां इसका ही थी घास यह एक है आप देखते हैं एंटी नेशनल मैंडाक सिंग